प्राथमिक विद्यालय में अध्यापक बनने को लेकर के डीएलएड और बीएड भर्ती विवाद बड़ा चर्चा में रहा है। 2023 में सुप्रीम कोर्ट ने डिसीजन दे दिया था कि जिसने बीएड किया है और डीएलएड नहीं किया है, जो प्राथमिक विद्यालय के लिए जो डिप्लोमा होता है शिक्षक बनने के लिए, वो जिसने नहीं किया है और बीएड के आधार पर अगर वो आवेदन करना चाहता है तो वो आवेदन नहीं कर पाएगा, क्योंकि उसकी ट्रेनिंग जो है वो प्राथमिक विद्यालय के अनुसार नहीं है। हालांकि ये व्यवस्था जो एनसीटीई के द्वारा बनाई गई थी, वो व्यवस्था में एनसीटीई की तरफ से ही गड़बड़ थी कि भाई ऐसा एक एलिजिबिलिटी क्यों बनाई अपनी तरफ से, बीएड वालों को एलिजिबल करना ही नहीं चाहिए था। मैं आप लोगों को बता देता हूं कि एनसीटीई ने 2018 में एक विज्ञापन निकाल करके बताया था, जिसमें ये कहा था कि प्राथमिक विद्यालय का जो अध्यापक है उसकी एलिजिबिलिटी बीएड वाला व्यक्ति भी जो है उसके लिए एलिजिबल है। ठीक है, ये थोड़ा सा परिवर्तन किया गया था 2018 में। 2010 से बीएड वाले एलिजिबल नहीं थे, केवल डीएलएड ही प्राथमिक विद्यालय के लिए मान्य था, बीएड वाला बीएड मान्य नहीं था। 2018 में नोटिफिकेशन निकाल करके एनसीटीई ने कहा कि जिसने बीएड किया हुआ है वो भी एलिजिबल है। इस पर सुप्रीम कोर्ट का 2023 में डिसीजन आया था, जिसमें यह कहा गया है कि जो बीएड वाले लोग हैं वो मान्य नहीं है, वो प्राथमिक विद्यालय स्तर पर अध्यापक बनने योग्य नहीं है। इसके बाद एक दिक्कत यहां ये शुरू हुई थी, यहां दो पक्ष हैं। एक पक्ष तो वो है जिन्होंने एनसीटीई का नोटिस पढ़ करके बीएड कर लिया और वो प्राथमिक विद्यालय में अध्यापक बनना चाहते हैं, उनके लिए तो कोई राहत नहीं है। लेकिन जो लोग नियुक्त हो गए हैं या कोई विज्ञापन जिस सरकार ने निकाल दिया था और उसमें भर्ती हो गई है, ये तो उसमें जो लोग ज्वाइन कर चुके हैं 11 अगस्त 2023 से पहले पहले, जब ये सुप्रीम कोर्ट का डिसीजन आया था उससे पहले जो लोग ज्वाइन कर गए हैं उनकी नौकरी को लेकर के भी खतरा बन गया था। इस पर फिर मध्य प्रदेश सरकार ने सुप्रीम कोर्ट जाकर के उनसे पूछा कि इस पर हमें क्या करना है, एक स्पष्टीकरण दीजिएगा। यहां आप लोगों को मैं बता दूं, मध्य प्रदेश सरकार ने सुप्रीम कोर्ट में जाकर के स्पष्टीकरण मांगा, ये आवेदन किया था उन्होंने कि भाई हमें क्या करना है ये बताओ। तो सुप्रीम कोर्ट ने मध्य प्रदेश सरकार को स्पष्ट करते हुए और पूरे भारत को स्पष्ट करते हुए ये कहा कि जो बिगड़ी जो बीएड डिग्रीधारी हैं और सरकार ने किसी भी राज्य सरकार ने या किसी भी गवर्नमेंट बॉडी ने जो है वो नोटिफिकेशन निकाल करके बीएड वालों को प्राथमिक विद्यालय के लिए नियुक्त कर लिया है तो उनकी नौकरी नहीं जानी चाहिए। तो बस उनके लिए एक विकल्प निकाल लेना चाहिए। विकल्प क्या निकाला गया है? विकल्प ये निकला है कि 2023 से पहले पहले जो लोग नियुक्त हो गए हैं उन्हें न्यू एजुकेशन पॉलिसी 2020 के आधार पर एक ब्रिज कोर्स करना होगा। वो ब्रिज कोर्स जो है उसके लिए करिकुलम ये कहा कि न्यू एजुकेशन पॉलिसी के अनुसार एक ब्रिज कोर्स बनाया जाए और जो लोग लग गए हैं उनको ट्रेन किया जाए प्राथमिक विद्यालय का अध्यापक बनने के लिए। तो ये बहुत महत्वपूर्ण जानकारी है। नियमों की जानकारी आप सबको होनी चाहिए। जिनको नौकरी लग गई है उनके लिए तो ये लाभकारी हो ही गया है, जिनकी नौकरी नहीं लगी है उन्हें भी नियमों की जानकारी होनी चाहिए। और आप लोगों को पता होना चाहिए कि प्राथमिक विद्यालय के लिए बीएड मान्य नहीं है। पर जो पहले हो गए हैं उनके लिए राहत है और ये बड़ी अच्छी सूचना भी है। विद्यार्थियों के साथ इंसाफ होना ही चाहिए, उनके साथ अन्याय की कोई घटना नहीं होनी चाहिए। हम इसके खिलाफ पहले भी बोलते रहे हैं और इस पर ये जब ये जजमेंट आया है तो ये बहुत महत्वपूर्ण जानकारी आप लोगों के लिए है। चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा और आप लोग क्या सोचते हैं, लेकिन एक पक्ष और रह जाता है, एक पक्ष ये रह जाता है कि भाई जिन्होंने 2018 का ये नोटिफिकेशन पढ़ करके 2018 में, 19 में, 20 में, 21 में, 22 में, 23 में, इन चार पांच वर्षों में जो है वो बीएड कर ली है और वो सोच रहा था कि मैं प्राथमिक विद्यालय में भी अध्यापक बन पाऊंगा, उसका क्या होगा, उसके लिए क्या कोई राहत दी जा सकेगी? लेकिन उसके लिए कोई राहत नहीं है, अभी तक तो कोई राहत नहीं है। आप लोगों के साथ क्या ऐसा हुआ है, आप लोग अपने बारे में हमें ज़रूर बताइएगा। तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा और आपके जो भी राय इस विषय को लेकर के हो ज़रूर हमें बताइएगा। नमस्ते।